ना दर्द ना पार्लर जाने का झंझट। इस क्रीम के थ्रू आप शरीर के किसी भी हिस्से के अनचाहे बाल को क्लीन कर सकती हैं। सिर्फ पाँच से छः मिनट में एक क्रीम केमिकल फ्री है। इसकी सबसे अच्छी बातें है कि इसे आप अपने फेस पे भी लगा सकती हैं। हेलो दोस्तों, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? तो ज़्यादा टाइम पास ना करते हुए चलिए रेमेडी की तरफ देख लेते हैं कि बनाने का प्रोसेस आखिर क्या है, कैसे इसे हम तैयार करेंगे। तो हम यहाँ पे ले लिए हैं आलू। आप लोग देख सकते हैं कि मीडियम साइज का आलू है जो कि इसे हम पानी से धुल लिए हैं। आलू का छिलका हमें अच्छे से रिमूव कर लेना है क्योंकि अंदर का जो मटेरियल है, यानी आलू का जो अंदर का मटेरियल है वो हमें नहीं लेना है, उसका यूज यहाँ पे नहीं होगा। हम यहाँ पे आज आलू के छिलके का यूज करने वाले हैं। लाइव रिजल्ट आप लोग को दिखा भी दी हूँ कि कितना अच्छा ये वर्क किया है। तो अगर आप अपने बॉडी हेयर्स, अनवांटेड हेयर्स से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, अगर waxing कराते हुए दर्द के मारे आपकी हालत ख़राब हो जाती है या तो threading कराती हैं तो काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, छोटे-छोटे दाने निकलते हैं, तो ये वीडियो आपके बड़े काम आ जाएगा। तो थोड़ा सा टाइम निकाल करके देख लीजिएगा। आप लोग से बातें करते करते आलू का छिलका हम यहाँ पे रिमूव कर लिए हैं। एक बात यहाँ पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, इसे हमें अपने फेस पे लगाना है तो अच्छे से पानी से धुलकर साफ कर लीजिएगा क्योंकि आलू में काफ़ी सारा डस्ट होता है, तो पानी से धुलकर साफ कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो आलू का छिलका था उसे हम पेस्ट बना लिए हैं। बहुत कम था तो उतने अच्छे से मिक्सी के जार में बना नहीं है। अगर आप इसे सिलवट्टा पे अच्छे से महीन पीस लेती हैं तो और अच्छी बात है, लेकिन मैं यहाँ पे मिक्सी का जार का यूज की हूँ जो कि थोड़ा सा ही था। अब हमें क्या करना है कि ये जो आलू है ना, जो पेस्ट हम तैयार किए हैं, इसे हमें छान लेना है। देखिए यहाँ पे आपको पानी नहीं लेना है, इसका पेस्ट तैयार करते समय इसमें ऑलरेडी ऐसे ही जूस होता है, तो हमें सिर्फ एक से डेढ़ स्पून ही इसका रस चाहिए। आलू का यूज आपने ज़रूर किया होगा अपने फेस पे, लेकिन आलू का छिलका ऐसे ही हम उसे साफ करके फेंक देते हैं। सभी लोग फेंक देते हैं, मैं भी पहले फेंक देती थी, लेकिन जब से मुझे इसके बारे में पता चला है मैं नहीं फेंकती हूँ, मैं इस तरीके से यूज कर लेती हूँ। इसका कलर आप लोग देख सकते हैं। आलू का जो रस हम यहाँ पे रिमूव किए हैं छिलके का, इसका रस पूरी तरह से डार्क पड़ गया है। कोई बात नहीं, ऐसे ही ये डार्क हो जाता है, फेस पे लगाने पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम ले रहे हैं नींबू का रस, लेमन जूस, आपको यहाँ पे एक स्पून भर के ले लेना है। जिनका स्किन सेंसिटिव है, जिनके फेस पे बहुत सारे पिंपल्स है, या तो जो लोग नींबू का रस अपने फेस पे नहीं लगाते हैं तो परेशान मत होइए। आगे मैं इसका भी उपाय आप लोग को बता दूंगी कि नींबू के जगह पे आपको कौन सा इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करना है या कि नींबू का रस को आपको स्किप करना है। पूरे सवालों के जवाब आगे आपको मिल जाएगा, बने रहिएगा।
नींबू का रस जैसे ही इसमें हम ऐड करेंगे, इसका जो कलर है पूरी तरह से चेंज हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद से जब इस तरीके से इसका कलर हो जाएगा तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसमें जो हम ऐड करेंगे चावल का आटा, ठीक है। चावल का आटा हम यहाँ पे आधा स्पून ले रहे हैं। एक बार ज़्यादा मत डाल दीजिएगा क्योंकि इसमें हमें पानी, गुलाब जल मतलब कि कुछ भी नहीं लेना है, इतने में ही इसे तैयार करना है। अलग से आप पानी ऐड कर देंगी तो फिर इसका जो असर है ना वो कम पड़ जाएगा, उतना अच्छा ये वर्क नहीं करेगा। तो इस तरीके से बनाइएगा ध्यान से। सबसे पहले थोड़ा सा आधा स्पून इसमें हम चावल का आटा ऐड किए हैं, जो कि चावल के आटा जो होता है नेचुरल स्क्रब होता है, इसमें स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज होती है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज होती है, साथ में और सारे बहुत गुण होते हैं। तो चावल का आटा इसमें ऐड कर दीजिएगा। स्टेप बाय स्टेप इंग्रेडिएंट इसमें हम मिक्स करेंगे और जो भी चीज़ें इसमें हम डाल रहे हैं साथ में मिक्स भी करते जा रहे हैं। एक बार अगर सारी चीज़ें डालकर आप मिक्स करेंगी तो उतना अच्छा से सारी चीज़ें मिक्स भी नहीं होगा, ये बन भी नहीं पाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप करके इसमें डालिएगा और मिक्स करते रहिएगा। इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम ले रहे हैं शक्कर पाउडर यानी शुगर पाउडर आपको यहाँ पे लेना है एक स्पून भर के, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। शक्कर हमारे शरीर से अनचाहे बालों को खींच के निकालता है, स्किन के डार्कनेस को ये साफ करता है। तो एक स्पून आप यहाँ पे शक्कर ऐड कर लीजिएगा। ये नेचुरल क्रीम है और इसे आप बनाकर फ्रिज में रख भी सकती हैं। आप रोज़ लगाएंगे तो और अच्छा इसका असर मिलेगा। वैसे तो एक बार में बाल को ये क्लीन कर देगा। इसमें हम थोड़ा सा और चावल का आटा ऐड किए हैं, जो कि आप लोग देख सकते हैं। मुझे थोड़ा पतला लग रहा था तो मैं आधा स्पून कुल मिला के वही समझ लीजिए कि डेढ़ स्पून आलू के जूस में हम यहाँ पे करीब एक स्पून भर के चावल का आटा ऐड किए हैं और एक ही स्पून शक्कर पाउडर। वैसे शक्कर मेल्ट हो जाता है तो शक्कर का कोई ज़्यादा मतलब वो नहीं है। चावल का आटा एक स्पून इसमें गया था। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे मिक्स कर लेना है, क्योंकि चावल के आटे में गुठली बहुत जल्द बन जाती है। चावल का आटा हुआ, बेसन हुआ, इन सब में गुठली बनने लगती है तुरंत। तो इस केस में आप अच्छे से स्पून से मिक्स कर लीजिएगा। ये छोटी सी चीज़ का यूज करके आप अपने शरीर के किसी भी हिस्से के अनचाहे बाल को साफ कर सकती हैं, जो कि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। महिलाओं के साथ साथ बच्चियां जो होती हैं, जो टीनेजर गर्ल होती हैं, Facial hair से वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तो बिना दर्द के अगर आप अपने शरीर के बाल को हटाना चाहती हैं, बाल वैसे किसी को नहीं पसंद है, तो आप इसका यूज कर सकती हैं।
इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम ले रहे हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जो कि आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। उसके बगैर रेमेडी जो है ना उतना अच्छा से बनेगा नहीं। खूबसूरत स्किन की चाहत हर किसी की होती है और जब खूबसूरत स्किन पे बाल आ जाए तो भला किसे पसंद है, कोई भी नहीं चाहता है। ये जो अनवांटेड हेयर्स होता है, Facial hairs ना, ये हम महिलाओं को कुछ ज़्यादा ही परेशान करके रख दिया है। इस टाइम बहुत सारी महिलाएँ ऐसी हैं जो अपने अनवांटेड हेयर्स को लेकर के परेशान हैं। आप लोग के कमेंट से पता चलता है। तो आपको बिल्कुल भी केमिकल ट्रीटमेंट की तरफ नहीं जाना चाहिए। नेचुरल चीज़ों का यूज करेंगी तो फ़र्क आपको खुद ब खुद मिल जाएगा। इसमें जो लास्ट में हम ऐड किए हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट है कोलगेट, यानी कि वाइट कोलगेट आपको यहाँ पे लेना है। दूसरा कोई जेल वाला कोलगेट पेस्ट मत लीजिएगा। और क्वांटिटी का ध्यान यहाँ पे देना बहुत ज़रूरी है। कोलगेट हमें सिर्फ उतना ही लेना है मटर के दाना के बराबर, जितना कि आप एक बार ब्रश करने में यूज करती, शायद उससे भी मैं कमी ली थी। मतलब कि सिर्फ मटर के दाना के बराबर हम यहाँ पे कोलगेट इसमें ऐड किए हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इन सभी को अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करेंगे तो जो कोलगेट है थोड़ा सा फूलेगा, सारी चीज़ें मिलके आपस में अच्छे से फूलेगी और इसका जो असर है तुरंत आपको मिल जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं लगाना कैसे है। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं फ्रेंड, ग्रोथ कितना ज़्यादा है बाल की। और इसी पे आज हम लगाने वाले हैं इस क्रीम को, जो कि क्रीम तुरंत मोटे तीखे बाल को हटा देगी। बहुत सारे लोगों को यकीन नहीं हो रहा होगा, नेचुरल चीज़ों में इतना पावर होता है कि वो काम करता है, पर सही तरीका आप सभी को बिल्कुल भी पता ही नहीं होता है। तो अभी हम इसी पे लगाने वाले हैं। लगाने से पहले आपको क्या करना है कि अपने स्किन को अच्छे से क्लीन कर लेना है, ठीक है। पोर्स क्लीन होना चाहिए, प्लस आपके फेस पे किसी भी तरह का क्रीम, ऑयल, मॉइस्चराइज़र कुछ भी नहीं होना चाहिए। स्किन चिपचिपा बिल्कुल भी रहेगा ना तो ये काम नहीं करेगा। तो स्किन ड्राई कर लीजिएगा अच्छे से पोंछ करके। और इस क्रीम को आपको लेना है, अच्छे से लगाना है। लगाते समय हल्के हल्के हाथ से आपको गोल गोल करके घुमा करके मसाज करना है एक मिनट के लिए। उसके क्या फ़ायदे हैं, मसाज करेंगी तो ये सारा सलूशन जो है ना स्किन के अंदर जाएगा। तो आपने यहाँ पे हल्के हाथ से मसाज करना है, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। मसाज करिएगा ज़रूर। सेम प्रोसेस आप अपने फेस पे कर सकती हैं। अगर आपके फेस पे दाढ़ी मूछ की तरह बाल है, हार्ड हेयर्स की प्रॉब्लम है, मेरे फेस पे नहीं है तो मैं पैर पे ही लगा करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रही हूँ। बाकी आप इस क्रीम को अपने पूरे फेस पे, हाथ पे, पैर पे, पीछे नेक पे, अंडर आर्म्स पे, जो कि ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे अच्छे से लगा लिए। मैं सिर्फ थोड़ा सा ही लगाई हूँ ताकि आप सभी को मैं रिजल्ट दिखा सकूँ, ज़्यादा नहीं लगाई हूँ।
पूरे पैर पे लगाऊँगी तो थोड़ा सा प्रॉब्लम भी होगा और आप लोग को रिजल्ट भी मैं नहीं दिखा पाऊँगी। तो इस क्रीम को मैं लगा ली हूँ, लगा करके मैं छोड़ूँगी इसे सिर्फ पंद्रह सोलह मिनट के लिए, इतना टाइम काफ़ी होगा, ठीक है। पूरा टाइम छोड़ देंगी तो ये सूख जाएगा, हमें सुखाना नहीं है, हमें सिर्फ पंद्रह से सोलह मिनट इस क्रीम को लगा करके छोड़ना है। तो चलिए दोस्तों, अब क्लीन करके मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ कि ये क्या काम किया है, इसका रिजल्ट क्या है और क्या ये वर्क किया है कि नहीं। आप सभी लोग भी परेशान हो रहे होंगे रिजल्ट देखने के लिए। तो अभी हम यहाँ पे एक कॉटन ले लिए हैं, आप यहाँ पे कोई भी कपड़ा ले सकती हैं। मैं कॉटन इसलिए ली हूँ ताकि आप सभी को बाल इसमें दिखे, रिजल्ट दिखे, तभी आप सभी को यकीन होगा, क्योंकि आप लोग सबूत मांगते हैं। और कॉटन को हम थोड़ा सा गीला कर ली हैं, इसलिए वो ऐसे ही दिख रहा है, ठीक है। कॉटन को थोड़ा सा गीला किए हैं, उसके बाद से ओ भाई साहब आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत इसका जो रिजल्ट है आया है। क्या बात है सच में। ये देखिए किस तरीके से बाल को हटाया है क्रीम। यकीन नहीं हो रहा है ना देख करके, यकीन हो जाएगा जब आप अपने शरीर पे लगाएंगी तब। अभी शायद आप लोग को विश्वास नहीं हो रहा होगा, आप इसे ट्राई करिएगा, ठीक है। और जो जो प्रोसेस आप सभी को मैं बताई हूँ सेम उसे फॉलो करिएगा। ये देखिए जितना भी मोटा हार्ड हेयर्स था ना, सारा क्लीन हो गया। अभी मैं कपड़े से पोंछ करके भी आप सभी को दिखा दे रही हूँ। एक चीज़ आप यहाँ पे नोटिस करिए कि ये जो कालापन था, डार्क स्किन था, वो भी काफ़ी हद तक फेयर हो गया है। ये देखिए आप सभी कितना अच्छे से ये ग्लो कर रहा है। तो बाल हटाने के साथ साथ स्किन के टैनिंग और मैल को भी ये काफ़ी हद तक क्लीन कर देता है। आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आलू का जो छिलका होता है उसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है। अंदर का जो मटेरियल होता है उससे कई गुना अच्छा प्रॉपर्टीज उसके छिलके में होता है। लेकिन छिलके को हम ऐसे फेंक देते हैं क्योंकि हमें पता ही नहीं होता है कि छिलके का यूज कैसे करना है। तो देखिए छिलके का कमाल, पोटैटो के छिलके का कमाल, सारा बाल क्लीन कर दिया है। ये देखिए कितना खूबसूरत रिजल्ट इसका आया है और बिल्कुल भी दर्द आपको नहीं होगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि बाल हट रहा है। देखिए हमारे शरीर के किसी भी हिस्से का जो अनचाहे बाल होता है ना, उसे निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, पेनफुल होता है। और भाई जो लोग बाल को साफ कराते हैं उन्हीं को पता होगा। आप नेचुरल चीज़ों के तरफ जाएंगे तो इसका जो असर है आपके स्किन पे दिखेगा, फ़र्क काफ़ी अच्छा, वो वर्क भी करेगा बिना स्किन को नुकसान पहुंचाए। इतना सारा बचा है, आप इसे अपने फेस पे लगा लीजिएगा। फेस पे क्लीन कर ली हैं तो पैर पे भी लगा कर क्लीन कर लीजिएगा। पीछे बहुत सारे लोगों के पीठ पे बहुत सारा बाल होता है तो आप अपने पीठ पे लगा सकती हैं, बच्चों के स्किन पे भी अप्लाई कर सकती हैं। सिर्फ आप कोलगेट को स्किप कर लीजिएगा। ये देखिए आलू का छिलका हम लिए थे, बाकी आलू आप सब्जी वगैरह में यूज कर सकती हैं। आप छिलके का यूज करके देखिएगा, ठीक है। मेरे कहने पे छिलके लगा करके देखिएगा, वो भी मेरे बताए हुए तरीके से इधर उधर मत करिएगा, ठीक है। तो छिलका आपके स्किन से अनचाहे बाल को साफ करेगा, बहुत ही अच्छा ये वर्क करता है। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ। अब देखिए जिनके स्किन को नींबू का रस नहीं सूट करता है वो लोग क्या करें, तो नींबू के रस के जगह पे आप सिर्फ टमाटर का रस ले लीजिएगा, उसमें भी भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और नींबू के रस में भी, ठीक है। तो नींबू का रस नहीं लगाना चाहती हैं तो टमाटर का रस ले लीजिएगा, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। विटामिन सी इसमें लेना बहुत ज़रूरी है। upper lip पे लगाने जा रही हैं तो इस तरीके से पतले लेयर में अच्छे से लगा करके छोड़ दीजिएगा और क्लीन करेंगी, सारा हेयर्स साफ हो जाएगा। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।